नमस्कार, स्पेशल रिपोर्ट देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ चंद्रश्री राजपूत। बुलेटिन की शुरुआत करेंगे salman khan के घर के बाहर गोली चलाने वाले शूटर्स की तलाश अभी भी जारी है। सूत्रों के मुताबिक हमला करने के बाद दोनों आरोपी एयरपोर्ट की तरफ भागे थे। देखिए रिपोर्ट।
मुंबई में salman khan के घर के बाहर हुई गोलीबारी की जांच जारी है। सलमान के घर के बाहर लगे सीसीटीवी में दोनों आरोपियों को देखा गया। दोनों बाइक सवारों ने हेलमेट पहन रखा है। पीछे सीट पर बैठा व्यक्ति फायरिंग करते हुए दिख रहा है। महज पांच सेकंड में फायरिंग कर आरोपी वहां से फरार हो जाते हैं। सूत्रों के मुताबिक पता चला है कि हमला करने के बाद दोनों आरोपियों ने बांद्रा इलाके में ही बाइक छोड़ दी। फिर वो लोकल ट्रेन में बैठ जाते हैं। उसके बाद आरोपी एयरपोर्ट की तरफ भाग जाते हैं। अब उनके आगे के रूट की जानकारी जुटाई जा रही है। बताया गया कि फायरिंग से पहले दोनों शूटर्स ने रेकी भी की थी। यानी इस बात की पूरी उम्मीद है कि जब ईद के दिन सलमान अपनी बालकनी के बाहर आए थे, उस वक्त वो शूटर्स भी वहां रहे होंगे। इधर क्राइम ब्रांच की तरफ से फायरिंग की जांच जारी है। उनके साथ फॉरेंसिक टीम भी अपनी जांच कर रही है। इस बीच दोनों आरोपियों की एक तस्वीर भी जांच टीम को मिली है। मुंबई पुलिस के सूत्रों के मुताबिक दोनों हमलावर हरियाणा और Rajasthan के हैं और दोनों शूटर्स रोहित गोदारा गैंग से ताल्लुक रखते हैं। दोनों पर धारा तीन सौ सात यानी हत्या का प्रयास और आर्म्स एक्ट के तहत एफआईआर दर्ज की गई है।
वहीं सलमान के घर के बाहर फायरिंग करने वाले दो शूटर्स में से एक का पता चल गया है। सूत्रों के मुताबिक गुरुग्राम के रहने वाले विशाल उर्फ कालू ने इस घटना को अंजाम दिया है। देखिए रिपोर्ट।
सुरक्षा एजेंसियों को सलमान के घर के बाहर फायरिंग करने वाले बदमाशों की एक तस्वीर मिली है। इसमें ये लाल रंग की टी शर्ट पहने आरोपी का नाम है विशाल उर्फ कालू। सूत्रों के मुताबिक पुलिस को इस कालू की पूरी हिस्ट्री पता चल गई है। कालू के एक फेसबुक पोस्ट के जरिए उसकी फोटो मिलने का भी दावा किया जा रहा है, जिसमें उसका चेहरा साफ नजर आ रहा है। विशाल उर्फ कालू गुरुग्राम के महावीरपुरा का रहने वाला है। सूत्रों के मुताबिक वो रोहित गोदारा गैंग के लिए काम करता है। सलमान के घर के बाहर फायरिंग करने वाले कालू ने इससे पहले भी कई दफा सरेआम गोलियां चलाई हैं। फरवरी के महीने में रोहतक में स्क्रैप डीलर सचिन के हत्याकांड में भी विशाल उर्फ कालू शामिल था। उस वक्त बदमाशों ने कारोबारी को उसके परिवार के सामने ही मार डाला था। बताया गया कि इसी हत्याकांड के बाद से ही आरोपी फरार है। इसके बाद अब salman khan के घर के बाहर फायरिंग के मामले में उसका नाम आया है।
सूत्रों के मुताबिक हमला करने वाले दोनों शूटर्स गैंगस्टर रोहित गोदारा के लिए काम करते हैं। लॉरेंस बिश्नोई गैंग के कहने पर रोहित गोदारा ने शूटर्स को मुंबई भेजा था। देखिए रिपोर्ट।
काले हिरण के शिकार के मामले में salman khan बीते कई सालों से लॉरेंस बिश्नोई गैंग के निशाने पर है। कल हुई फायरिंग में भी लॉरेंस गैंग का ही हाथ था। सूत्रों के मुताबिक लॉरेंस बिश्नोई के भाई अनमोल बिश्नोई ने गैंगस्टर रोहित गोदारा को यह काम दिया था। फिर रोहित ने अपने दो शूटर्स को सलमान के घर के बाहर फायरिंग करने भेजा। हमला करने के चौबीस घंटे बाद भी आरोपी पुलिस की गिरफ्त से बाहर है। इस बीच अमेरिका में बैठे लॉरेंस के भाई अनमोल बिश्नोई का एक कथित सोशल मीडिया पोस्ट वायरल है। पोस्ट में लिखा गया है, हम अमन चाहते हैं, जुल्म के खिलाफ फैसला अगर जंग से हो तो जंग ही सही। salman khan, हमने ये तुम्हें ट्रेलर दिखाने के लिए किया है, ये पहली और आखिरी वार्निंग है। इसके बाद गोलियां खाली घर पर नहीं चलेंगी। इस वायरल पोस्ट में सलमान को दाऊद और छोटा शकील का करीबी बताया गया है। पोस्ट में सलमान के लिए लिखा गया है, तुमने जिस दाऊद इब्राहिम और छोटा शकील को भगवान मान रखा है, हमने उसके नाम पर दो पाले हैं। इसके बाद पोस्ट में चार गैंग का नाम एक साथ लिखा गया है, लॉरेंस, गोल्डी बराड़, रोहित गोदारा। ऐसे खूंखार गैंगस्टर्स का सलमान के पीछे पड़ना उनकी सुरक्षा के लिए बड़ा खतरा।